C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूर्वा, भाग एक।
बाईसवां पाठ। यात्रा की तैयारी। पृष्ठ संख्या 109 से 113 तक। प्रस्तुत है पाठ, यात्रा की तैयारी।
निशा, पिताजी, दशहरे की छुट्टियों में हम मैसूर जाएँगे।
निशांत, नहीं पापा, पिछले साल मैं स्कूल की टीम में मैसूर गया था, इसलिए कहीं और जाएँगे।
निशा, मैं तो मैसूर का दशहरा ही देखना चाहूँगी।
पिता, अब मैसूर के लिए रिजर्वेशन मिलना कठिन है। अब की बार हम कन्याकुमारी जाएँगे।
निशा, तब तो बड़ा मज़ा आएगा। कन्याकुमारी में तीन सागरों का संगम होता है। वहाँ हम सूर्योदय भी देखेंगे और सूर्यास्त भी देखेंगे।
पिता, हाँ बेटी, पूर्णिमा के दिन शाम को कन्याकुमारी में चंद्रमा का उदय और सूर्य का अस्त होना एक साथ देख सकते हैं। क्यों मीना, तुम भी चलोगी ना? छुट्टी मिल जाएगी।
माँ, क्यों नहीं? मेरी तो काफ़ी छुट्टियाँ बाकी हैं, आराम से मिल जाएँगी। हम लोग कन्याकुमारी कैसे जाएँगे?
पिता, हम तिरुअनंतपुरम तक राजधानी एक्सप्रेस से जाएँगे। वहाँ से कन्याकुमारी ज़्यादा दूर नहीं है, रेल या बस से जा सकते हैं। निशांत, शाम से पहले कन्याकुमारी पहुँचना अच्छा रहेगा, तभी हम सूर्यास्त देख सकते हैं। हम रात को विवेकानंद नगर में ठहरेंगे। सुबह जल्दी उठकर समुद्र के किनारे पहुँचेंगे और सूर्योदय देखेंगे। पिता, सूर्योदय देखने के बाद हम नाश्ता करेंगे और विवेकानंद स्मारक देखने जाएँगे।
माँ, विवेकानंद स्मारक में क्या है?
पिता, विवेकानंद स्मारक कन्याकुमारी के पास समुद्र के किनारे थोड़ी दूर पर एक बड़ी चट्टान पर बना है। हम लोग मोटर लॉन्च से स्मारक पहुँचेंगे। वहाँ पर विवेकानंद और रामकृष्ण परमहंस की मूर्तियाँ हैं। चट्टान पर खड़े होकर हम समुद्र की लहरों का आनंद लेंगे।
निशा, बहुत अच्छा, वहाँ से सीपियाँ और शंख लाऊँगी।
पिता, निशांत, आज ही जाकर रिजर्वेशन करा लाओ। हाँ, एक बात याद रखना, यात्रा में कम सामान रखना चाहिए। कहा भी है कि कम सामान बहुत आराम। अपनी यात्रा सुखद बनाइए। अभ्यास एक। अब मैं कुछ शब्द बोलूँगा, आप उन्हें दोहराइए। Dussehra,
Dussehra,
motor launch,
motor launch,
चट्टान,
चट्टान,
आनंद लेना,
आनंद लेना,
राजधानी एक्सप्रेस,
राजधानी एक्सप्रेस,
Sagar,
Sagar,
पूर्णिमा,
पूर्णिमा,
लहर,
लहर,
रामकृष्ण परमहंस,
रामकृष्ण परमहंस,
सूर्योदय,
सूर्योदय,
संगम,
संगम,
एक साथ,
एक साथ,
याद रखना,
याद रखना,
विवेकानंद,
विवेकानंद,
सूर्यास्त,
सूर्यास्त,
पहुँचना,
पहुँचना,
सीपियाँ और शंख,
सीपियाँ और शंख,
कन्याकुमारी,
कन्याकुमारी,
विशाल मूर्ति,
विशाल मूर्ति,
तिरुअनंतपुरम।
तिरुअनंतपुरम,
दो। अब मैं कुछ शब्द पढ़ूँगा, आप उन्हें सुनिए और दोहराइए। मुश्किल, कठिन,
मुश्किल कठिन,
पास, दूर,
पास दूर,
लहर, तरंग,
लहर तरंग,
बैठना, खड़ा होना,
बैठना खड़ा होना,
ज़्यादा, कम,
ज़्यादा कम,
ज़्यादा, अधिक,
ज़्यादा अधिक,
उदय, अस्त,
उदय अस्त,
मज़ा, उमंग,
मज़ा उमंग,
मुश्किल, आसान।
मुश्किल आसान।
सुखद, सुख देने वाला, आरामदायक।
सुखद, सुख देने वाला, आरामदायक।
तीन का। अब मैं आपको कुछ शब्द दूँगा। ये शब्द चार स्तंभों में हैं। आपको प्रत्येक स्तंभ में से एक-एक शब्द लेकर वाक्य बनाने हैं। पहले स्तंभ में शब्द हैं मैं, तुम, वह, हम, आप, वे। दूसरे स्तंभ में शब्द हैं घर। तीसरे स्तंभ में शब्द हैं जाऊँ, जाओगे, करोगे, जाएँगे। चौथे स्तंभ में शब्द हैं जाऊँगी, करूँगी, जाओगी, करोगी, जाएगी, करेगी, जाएँगी, करेंगी। उदाहरण के लिए, मैं घर जाऊँगा, मैं काम करूँगी। ख। अब मैं आपको कुछ और शब्द देता हूँ। ये शब्द तीन अलग-अलग स्तंभों में हैं। आपको प्रत्येक स्तंभ में से एक-एक शब्द लेकर वाक्य बनाने हैं। पहले स्तंभ में शब्द हैं राजेश, गौरी, पिताजी, माताजी, लड़कियाँ। दूसरे स्तंभ में शब्द हैं Jaipur, बंगलुरु। तीसरे स्तंभ में शब्द हैं जाएगी, जाएगा, जाएँगी। उदाहरण के लिए राजेश Jaipur जाएगा। चार। अब आपको समान अर्थ वाले शब्दों का मिलान करना है। ये शब्द दो स्तंभों में दिए गए हैं। पहले स्तंभ में शब्द हैं Sagar, मुश्किल, संध्या, मजा, सुखद। दूसरे स्तंभ में शब्द हैं शाम, आरामदायक, आनंद, कठिन, समुद्र। उदाहरण के लिए मैंने मजा शब्द का मिलान किया है आनंद शब्द से।
पाँच। अब आपको अधूरे वाक्यों को पूरा करना है। इन्हें पूरा करने के लिए मैं आपको शब्द दे रहा हूँ। काफ़ी, संगम, राजधानी, मोटर लॉन्च। वाक्य हैं। एक, कन्याकुमारी में तीन सागरों का रिक्त स्थान होता है। दो, हम तिरुअनंतपुरम तक रिक्त स्थान एक्सप्रेस से जाएँगे। तीन, मेरी तो रिक्त स्थान छुट्टियाँ बाकी हैं। चार, हम लोग रिक्त स्थान से स्मारक पहुँचेंगे। छः, अब आप वाक्यों को बदलिए। जैसे, तुम्हें यात्रा में सामान कम रखना चाहिए। इस वाक्य को मैंने बदला है। देखो, सामान कम रखना। अब इसी तरह से आप इन वाक्यों को बदलिए। एक, दो, हमें रात को भोजन। तीन, सभा में कम बोलना। सात, अब आप से गोपाल बाज़ार जा रहा है। गोपाल बाज़ार जाएगा। इन वाक्यों को बदलिए। एक, दो, तीन, हम फ़िल्म देख रहे हैं। मैं तेलुगु पढ़ रही हूँ। क्या कर रहे हो? इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सूर क्यों जाना चाहती थी? कन्याकुमारी कैसे जाएगा? कुमारी पहुँचना क्यों ज़रूरी है? की संध्या को कन्याकुमारी में क्या लोग विवेकानंद स्मारक कैसे पहुँचते हैं?
योग्यता विस्तार। एक, विद्यार्थी शैक्षिक टूर या पिकनिक पर जाने की योजना पर चर्चा करें और इसके बारे में सभी विद्यार्थियों की राय लें। दो, किसी दर्शनीय स्थल या शहर के बारे में वर्णन करें।
दूर्वा भाग एक।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार प्रवीण शर्मा, तिलक राज, राजेश आहूजा और सत्यश्रवा शर्मा। ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो तथा निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.